नमस्कार दोस्तों, तो इस वीडियो में मैं आप लोग का स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आप लोग जानने वाले हैं infinitive के बारे में, मतलब कि infinitive के सभी यूजेस के बारे में जानने वाले हैं। देखिए, टू प्लस वर्ब की first form versus to be plus verb की थर्ड फॉर्म, इन दोनों में अंतर क्या है? टू प्लस वर्ब की first form versus to be plus verb की थर्ड फॉर्म में। और आपको साथ ही साथ बताऊं, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का जब भी हम यूज करते हैं तो इसका दो मीनिंग होता है। पहला होता है कुछ करके और सेकंड इसका यूज होता है ना ने नी के सेंस में। जैसे टू लर्न का मतलब होता है सीख कर या फिर सीखना, दो सेंस देता है। टू वॉश मतलब हो जाएगा धोकर या धोना, टू सी मतलब होता है देखकर या देखना। तो ये कर वाला सेंस कब आता है infinitive से, और ये ना ने नी वाला सेंस कब आता है, ये सभी कुछ इस वीडियो में आप लोग जानेंगे। और इसके साथ ही साथ आप लोग ये भी जानेंगे कि दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंसेस को जोड़कर infinitive की मदद से हम कैसे एक नया सिंपल सेंटेंस बना सकते हैं, चाहे सेंटेंसेस में सब्जेक्ट अलग-अलग हो या फिर कोई सेंटेंस पैसिव में हो या फिर एक्टिव में, हम फिर भी उन्हें सिंपल सेंटेंस बना लेंगे infinitive की मदद से। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बताने वाला हूं infinitive कहते किसे हैं। तो मैं हूं अनिल कुमार और आप लोग देख रहे हैं डेली English फॉर ऑल। तो देखिए, what is an infinitive, infinitive क्या है? तो infinitive कुछ भी नहीं बल्कि टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को ही infinitive कहते हैं। जैसे कि टू वॉश, टू वॉश का मतलब हो जाता है धोकर या फिर धोना। यहां पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से मेरा मतलब है वर्ब की बेस फॉर्म। और इसी प्रकार से देखिए, टू लर्न मतलब हो जाता है पढ़कर या पढ़ना, टू क्लीन मतलब हो जाता है साफ करके या साफ करना। अब मैं आप लोगों को यहां पर एक और चीज बताने वाला हूं कि ये जो कर वाला सेंस आएगा इसका अलग स्ट्रक्चर होगा, और जब infinitive से ना ने नी का सेंस आएगा तो उसका स्ट्रक्चर अलग होगा। तो अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि infinitive काम कैसे करता है। हाउ डज इट वर्क, ये काम कैसे करता है। infinitive, infinitive क्या होता है? नॉन फाइनाइट वर्ब का एक रूप है जो कि वाक्य में एडजेक्टिव, एडवर्ब या नाउन की तरह काम करता है। तो आप लोगों ने क्या जाना, infinitive नॉन फाइनाइट वर्ब का एक रूप है जो कि वाक्य में एडजेक्टिव मतलब विशेषण, एडवर्ब मतलब क्रिया विशेषण या फिर नाउन संज्ञा की तरह काम करता है। अब आप कहेंगे नॉन फाइनाइट वर्ब क्या होता है, तो देखिए एग्जाम्पल्स हैं आपके सामने, ये दो एग्जाम्पल्स है। They go there to learn English, वे लोग वहां इंग्लिश सीखने जाते हैं, इसका हिंदी मतलब है। और सेकंड सेंटेंस देखिए, he goes there to learn English, वो वहां इंग्लिश सीखने जाता है। इन दोनों सेंटेंसेस में देखिए गो जो वर्ब है पहले सेंटेंस में, अगर हम इस दे को चेंज करके एक थर्ड पर्सन सिंगुलर ही को रखते हैं तो ये गो गोज में चेंज हो जाता है, क्योंकि सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस है। जो भी वर्ब टेंस के अनुसार बदल जाती है उसे हम फाइनाइट वर्ब कहते हैं। अब देखिए जो वर्ब नहीं बदलते उसे हम नॉन फाइनाइट वर्ब कहते हैं, जो कि infinitive होता है।
यहाँ पर देखिए टू लर्न ये infinitive है और यहाँ पर ये टू लर्न, दोनों ही सेंटेंस में टू लर्न नहीं बदला, इसलिए ये infinitive है। टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जब यूज होगी तो वो किसी भी टेंस के अनुसार या सब्जेक्ट के अनुसार चेंज नहीं होती है, उसी को नॉन फाइनाइट वर्ब कहा जाता है। अब आप कहेंगे क्या नॉन फाइनाइट वर्ब के कुछ प्रकार होते हैं? हाँ तो बिल्कुल होते हैं। देखिए types of non finite verbs. Non finite verb के प्रकार हैं, पहला होता है पार्टिसिपल, सेकंड होता है infinitive और थर्ड होता है जेरंड। तो हम पार्टिसिपल के बारे में जान चुके हैं पिछली वीडियो में, इस वीडियो में हम infinitive की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूं पार्टिसिपल के भी तीन प्रकार होते हैं। पहला होता है प्रेजेंट पार्टिसिपल, मतलब कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में जब आईएनजी लगा होता है तो उसे हम प्रेजेंट पार्टिसिपल कहते हैं, जैसे go plus ING going. Second होता है perfect participle, having plus verb की थर्ड फॉर्म को परफेक्ट पार्टिसिपल कहा जाता है। और थर्ड होता है past participle, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है, इसी को past participle कहा जाता है। अब मैं आप लोग को बताने वाला हूं infinitive को यूज करने के रूल। तो देखिए infinitive का यूज हम पर्पस दिखाने के लिए करते हैं, रीजन दिखाने के लिए करते हैं मतलब कारण, और इनएबिलिटी मतलब असमर्थता दिखाने के लिए भी करते हैं। और देखिए जब हम सेंटेंसेस को जोड़ेंगे तो दो डिफरेंट सब्जेक्ट भी हो सकते हैं, तो भी हम infinitive का यूज करके उन्हें जोड़ सकते हैं। और सेकंड सेंटेंस passive में हो तो भी हम infinitive का यूज करके जोड़ सकते हैं। तो देखिए to use infinitive for purpose. तो जैसा कि आप लोगों के सामने दो सेंटेंसेस है, पहला सेंटेंस है he went to the shop, वो दुकान पर गया। और सेकंड सेंटेंस है he had to buy a pen from there, उसे वहां से एक पेन खरीदना था। तो इन दोनों सेंटेंसेस को आप इस प्रकार से जोड़ सकते हैं, he went to the shop to buy a pen, वो दुकान पर पेन खरीदने गया। अब देखिए हमने इसे कैसे जोड़ा। पहला वाला जो सेंटेंस था उसे हमने जैसे का तैसा उतार दिया, मतलब कि जैसा है वैसा ही उतार दिया, he went to the shop, he went to the shop, ठीक है। उसके बाद जो सेकंड सेंटेंस होगा उसका सब्जेक्ट और जो हेल्पिंग वर्ब है उसे रिमूव करेंगे। उसके बाद जो बाय है उसे फर्स्ट फॉर्म में रखेंगे टू के बाद, और उसके बाद हमने रखा ऑब्जेक्ट जो कि है अ पेन। तो जितनी भी जरूरी इंफॉर्मेशन है वो सभी हमने इस सेंटेंस में रखी है। इस सेंटेंस को बनाने में हमने फ्रॉम देयर इसलिए नहीं लिखा जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है, क्योंकि he went to the shop, वो दुकान पर गया to buy a pen, pen खरीदने के लिए, ठीक है, पेन खरीदने वो दुकान पर गया। तो कहाँ पर गया? दुकान पर।
तो फ्रॉम देयर वहाँ से, फ्रॉम देयर वहाँ से, ये सेंस है ना, कहाँ से? तो दुकान की तो बात हो रही है, शॉप से, ठीक है। तो शॉप को हमने पहले ही मेंशन कर दिया, इसलिए हमने फ्रॉम देयर को यहाँ नहीं लिखा। आप लिख भी दे तो भी गलत नहीं होगा। ये है एक नया सिंपल सेंटेंस infinitive का यूज करते हुए। यहाँ पर infinitive का मतलब है टू बाय का मतलब है खरीदने, ठीक है। यहाँ कर वाला सेंस नहीं दे रहा, ना ने नी वाला सेंस दे रहा है। He went to the shop, वो दुकान पर गया, to buy a pen, pen खरीदने। तो आप इस प्रकार से समझ सकते हैं, वो कलम खरीदने दुकान पर गया। यहाँ पर ना ने नी वाला सेंस दे रहा है टू। तो आप लोगों को अब मैं बताने वाला हूं कि ये ना ने नी वाला सेंस कब देता है infinitive. जैसा कि इन दोनों सेंटेंसेस से आपको पता चल रहा है, he went to the shop, वो शॉप पर क्यों गया, उसका पर्पस क्या था? उसका पर्पस ये था कि उसे वहां से पेन खरीदना था। तो ये एक उद्देश्य था उसका, दुकान पे जाने का एक उद्देश्य था, पर्पस था। जब भी हम पर्पस की बात करेंगे तो infinitive का मतलब होगा ना ने नी हिंदी में, ठीक है। तो टू बाय मतलब खरीदने। अब देखिए रीजन, राम बिकेम सैड, राम दुखी हो गया। He saw an injured dog, उसने एक घायल कुत्ता देखा। तो यहां पर रीजन की बात हो रही है, राम क्यों दुखी हुआ? क्योंकि उसने एक घायल कुत्ता देखा, तो कारण की बात हो रही है। तो हम इन सेंटेंसेस को इस प्रकार से जोड़ेंगे, Ram became sad to see an injured dog, मतलब कि राम दुखी हो गया टू सी देखकर एन इंजर्ड डॉग, एक घायल कुत्ते को। राम एक घायल कुत्ते को देखकर दुखी हो गया। यहां पर टू सी कर वाला सेंस दे रहा है, देखकर। जब भी रीजन की बात होगी और हम infinitive का यूज करेंगे तो वहां पर आप लोगों को कर वाला सेंस मिलेगा, ठीक है। तब उसका मतलब होगा कर, infinitive का, क्योंकि यहां पर रीजन की बात हो रही है। राम क्यों दुखी हुआ? क्योंकि उसने एक घायल कुत्ता देखा। इसकी हिंदी इस प्रकार से है, घायल कुत्ते को देखकर राम दुखी हो गया। तो ये सेंटेंस आप लोगों ने किस प्रकार से बनाया? पहला सेंटेंस तो वैसे का वैसे ही रख देंगे, उसके बाद जो यहाँ वाली वर्ब होगी उससे पहले हम टू लगाएंगे उसकी फर्स्ट फॉर्म में, ठीक है। सब्जेक्ट को हटा देंगे तो टू सी, क्योंकि दोनों पर्सन सेम है, राम भी वही है और ये ही भी वही है। अब देखिए जब रिजल्ट की बात होती है infinitive का यूज करते हो तो क्या सेंस आता है। Ramu is extremely busy, Ramu अत्यंत बिजी है या व्यस्त है। He does not take his lunch on time, वो अपना लंच समय पर नहीं करता है। तो पहला वाक्य देखिए, रामू के बिजी होने से क्या हो रहा है? रिजल्ट ये आ रहा है कि रामू अपना लंच टाइम पर नहीं कर पाता है या नहीं करता है। ओके, तो यहाँ रिजल्ट की बात हो रही है। तो आप इन दोनों सेंटेंसेस को जोड़ के इस प्रकार से बनाएंगे, Ramu is too busy, to take his lunch on time. Ramu इतना ज़्यादा बिजी है कि अपना लंच नहीं कर पाता। ये है, यहाँ पर ये टू नेगेटिव सेंस देता है, लेकिन ये टू हमने लगाया क्यों? तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं, यदि कोई एडजेक्टिव दे रखा है सेंटेंस के लास्ट में और उससे पहले कोई एडवर्ब है जो कि हो सकता है extremely, so, very, extremely, so, very, इस प्रकार के अगर एडवर्ब है उस एडजेक्टिव से पहले, तो उस एडवर्ब को हम रिमूव कर देते हैं और इनकी जगह हम टू का यूज करते हैं, टी डबल ओ टू, ठीक है, जो नेगेटिव सेंस देता है। उसके बाद हम उस एडजेक्टिव को रखते हैं, उसके बाद हम टू लगाते हैं और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, कौन सी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, जो सेकंड क्लॉज में होगी। तो, तो सेकंड क्लॉज में मेन वर्ब कौन सी है, टेक, तो टेक को हमने यहाँ रखा टू के बाद। उसके बाद his lunch on time, his lunch on time, क्योंकि रामू भी वही है और ये ही भी वही है, इसलिए हम ही को रिमूव करेंगे, डज नॉट को भी रिमूव करेंगे, यहाँ पर टू लगाएंगे और यहाँ से ये पूरा हम इस प्रकार से लिख देंगे। तो इस सेंटेंस का मतलब हो गया रामू इतना ज्यादा बिजी है कि वो अपना खाना नहीं खा पाता है। आप कहेंगे यार नॉट तो लगा ही नहीं हुआ, तो ये नहीं वाला सेंस क्यों आ रहा है? ये जो टू है ना, यही वो नेगेटिव सेंस देता है। अब देखिए infinitive का यूज करेंगे दो सब्जेक्ट के साथ, मतलब कि दो डिफरेंट सब्जेक्ट के साथ। पहला सेंटेंस है the laptop was very expensive, laptop बहुत महंगा था। आई कुडंट बाय इट, मैं उसे नहीं खरीद पाया या मैं उसे नहीं खरीद सका। अब यहां पर हम इन दोनों सेंटेंस को जोड़ के इस प्रकार से बनाते हैं, the laptop was too expensive for me to buy. ये कुछ अलग प्रकार से बना है क्योंकि इसमें दोनों सब्जेक्ट अलग-अलग हैं। पहला सब्जेक्ट है द लैपटॉप और सेकंड वाक्य में सब्जेक्ट है आई। ओके, दोनों सब्जेक्ट डिफरेंट हैं तो हम इस प्रकार से स्ट्रक्चर का यूज करते हैं। ये हमने कैसे बनाया देखिए, द लैपटॉप वॉज, यहां पर मैंने बोला वेरी, सो या एक्सट्रीमली आए तो हम उसे टू में कन्वर्ट कर देते हैं। तो देखिए वेरी हटा के हमने टू लगा दिया। उसके बाद एक्सपेंसिव, एक्सपेंसिव। अब यहाँ पर ये जो आई है, अब यहाँ पर ये जो सेकंड वाक्य में आई है, इसका हम ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन रखेंगे, आई का मी हो जाता है, मी रखेंगे, लेकिन उससे पहले एक काम करना है, इस मी से पहले हमें फोर लगाना पड़ेगा, ठीक है। जब दो अलग-अलग सेंटेंसेस हो तो हमें इस प्रकार का स्ट्रक्चर यूज करना है। फोर लगाएंगे, उसके बाद मी लगाएंगे, उसके बाद टू बाय, ठीक है। मी के बाद infinitive का यूज किया हमने, मतलब कि ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन के बाद हमने infinitive का यूज किया। तो इस सेंटेंस का मतलब हो गया लैपटॉप इतना ज्यादा महंगा था मेरे खरीदने के लिए, मतलब कि मैं उसे नहीं खरीद पाया, नहीं खरीद सका। इतना ज्यादा महंगा था फॉर मी टू बाय, मेरे खरीदने के लिए बहुत ज्यादा महंगा था, इसलिए मैं उसे नहीं खरीद पाया। ये टू यही सेंस देता है, नेगेटिव सेंस देता है। ओके, तो देखिए यहां पर आई है सब्जेक्ट तो हमने मी का यूज किया फॉर मी। अगर यहां पर ही होता सब्जेक्ट तो यहाँ पर हम कर देते फॉर हिम। अगर कोई सी की बात होती, लड़की की बात होती, she could not buy it, तो यहाँ पर हो जाता फॉर हर, यहाँ पर, ठीक है, फॉर हर, और दे होता है यहाँ पर सब्जेक्ट तो फॉर देम। अब देखिए हम infinitive का passive की तरह यूज किस प्रकार से करते हैं। पहला सेंटेंस है the laptop was very expensive, laptop बहुत महँगा था। It could not be bought at that time, वो उस समय नहीं खरीदा जा सका। ये जो सेंटेंस है ये passive में है, ये वाला second sentence, it could not be bought at that time, उसे उस समय नहीं खरीदा जा सका। क्यों नहीं खरीदा जा सका? क्योंकि the laptop was very expensive, बहुत महँगा था लैपटॉप। तो आप इसे इस प्रकार से बनाएँगे, the laptop was too expensive, okay, the laptop was very expensive को कर देंगे आप टू एक्सपेंसिव। कौन सा टू? टी ओ डबल वाला टू, ठीक है। वेरी, एक्सट्रीमली और सो को हम रिमूव करके too, T double O two कर देते हैं। और इस वाले सेंटेंस के खत्म होते ही हम to be plus verb की थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे, जो कि passive infinitive है, क्योंकि ये सेकंड क्लॉज कौन सी है, passive में है, तो हम infinitive का भी passive ही यूज करेंगे, to be bought at that time. तो इस सेंटेंस का हिंदी मतलब हो गया, उस समय लैपटॉप खरीदा जाना बहुत महँगा था, उस समय लैपटॉप खरीदा जाना बहुत महँगा था, ठीक है, मतलब कि नहीं खरीदा जा सका, यही सेंस है, यही ये टू सेंस देता है, नेगेटिव सेंस देता है। तो आप लोगों को सिंपली पता चल गया कि किस प्रकार से ये सेंटेंसेस यूज हुआ है, किस प्रकार से हमने इस सेंटेंस को एक, ये एक नया सिंपल सेंटेंस है, आप लोगों को बता दूँ। यहाँ पर ये जो बॉट है ये चेंज नहीं होगा, ये infinitive बन चुका है, infinitive का passive बन चुका है। ये अब कोई फाइनाइट वर्ब नहीं बल्कि नॉन फाइनाइट वर्ब, मतलब infinitive का passive है, ये किसी भी टेंस या सब्जेक्ट के अनुसार चेंज नहीं हो सकती। तो इतना क्लियर है आप लोगों को। अब देखिए मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं इंपेरेटिव सेंटेंसेस को कैसे जोड़े। Give him a glass of water, और सेकंड सेंटेंस है he will drink it. Give him a glass of water मतलब उसे एक ग्लास पानी दो, और सेकंड सेंटेंस है he will drink it, वो उसे पिएगा। तो आप इसे इस प्रकार से जोड़ देंगे। पहला वाला सेंटेंस पूरा उतार देंगे जैसा है, give him a glass of water to drink. यहाँ वाला हमने ये जो हिम है यही ये ही है, यहाँ पर हमने ही को और ये विल को रिमूव कर दिया, केवल क्या रखा हमने, ड्रिंक। उससे पहले हमने टू को लगाया, ठीक है। टू के बाद जब भी वर्ब आएगी तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म ही लगानी है, ये भी आप लोगों को बता दूँ। और यहाँ पर इट को हमने क्यों रिमूव किया आपको पता है, ये जो इट है ये पानी के बारे में ही बता रहा है, तो पानी को तो हमने पहले ही बता दिया यहाँ पर वाटर। और ही को क्यों रिमूव किया आपको ये भी पता है, ये हिम ही तो ये ही है। अब देखिए next, he is very brave, वो बहुत बहादुर है।
He can not be intimidated, उसे डराया नहीं जा सकता। ये वाला सेंटेंस पैसिव में है, तो देखिए इस प्रकार से बनाया जाएगा। मैंने आपको बताया था वेरी, सो या फिर एक्सट्रीमली हो किसी एडजेक्टिव से पहले तो उसे टू में कन्वर्ट कर देंगे। तो यहाँ पर वेरी को हमने टू में कन्वर्ट किया, उसके बाद ब्रेव लिखा जैसा कि यहाँ पर है, उसके बाद हम टू बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो इसका मतलब है इस सेंटेंस का इट इज टू ब्रेव, वो इतना बहादुर है, टू बी इंटिमिडेटेड मतलब कि वो इतना बहादुर है कि उसे डराया नहीं जा सकता, वो हद से ज़्यादा बहादुर है कि उसे डराया नहीं जा सकता। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी और आप लोगों ने अच्छे से समझा होगा टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में कर वाला सेंस कब आता है और ना ने नी वाला सेंस कब आता है और कैसे आप लोग आसानी से सेंटेंसेस को जोड़ सकते हैं infinitive का यूज करते हुए और infinitive के पैसिव का यूज करते हुए। जब ये सेकंड सेंटेंस पैसिव में हो तब हम infinitive का पैसिव यूज करते हैं, जब सेकंड सेंटेंस एक्टिव वॉइस में हो तब हम टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, इस वीडियो में इतना ही, बाय बाय।